ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं politalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।
बीजेपी के अभेद किले के रूप में जाने जाने वाली गुलाबी नगरी की जयपुर शहर लोकसभा सीट पर जीत के लिए कांग्रेस ने प्रताप सिंह खाचरियावास को मैदान में उतारा है। प्रताप सिंह खाचरियावास पार्टी के बेबाक नेता की पहचान रखते हैं। कांग्रेस इस सीट पर बीते 10 साल से जीत का सूखा झेल रही है। अंतिम बार 2009 में कांग्रेस के महेश शर्मा ने यहां से जीत दर्ज की थी। पिछले दो लोकसभा चुनाव में रिकॉर्ड तोड़ हार के बाद कांग्रेस को उम्मीद है कि खाचरियावास इस सीट पर कांग्रेस का प्रदर्शन सुधारेंगे। हालांकि बीजेपी की जीत की हैट्रिक रोकने के लिए कांग्रेस के पास किसी पुख्ता योजना का फिलहाल अभाव नजर नहीं आ रहा है। यहां कांग्रेस तो श्याम बाबा के सहारे ही मैदान में उतर रही है। गौरतलब है कि प्रताप सिंह खाचरियावास को 3 महीने पहले प्रदेश में हुए विधानसभा चुनाव में हार झेलनी पड़ी थी। सिविल लाइन विधानसभा सीट से उन्हें बीजेपी के गोपाल शर्मा ने हराया था। वैसे भी खाचरियावास का राजनीतिक इतिहास साक्षी है कि जब जब कांग्रेस की सरकार प्रदेश की सत्ता से बेदखल हुई तो भी प्रताप सिंह खाचरियावास चुनाव भी हार गए। जब भी कांग्रेस ने सत्ता में वापसी की है, खाचरियावास जीत दर्ज कर सदन में पहुंचे हैं। वे 2 बार जयपुर शहर की सिविल लाइन विधानसभा सीट से विधायक रह चुके हैं। 2008 में गहलोत सरकार के बहुमत में आने से प्रताप सिंह खाचरियावास पहली बार विधायक चुने गए थे। 2013 में बीजेपी लहर में वे हार गए। उस समय कांग्रेस सिर्फ 21 सीटों पर सिमट कर रह गई थी। उसके बाद 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और खाचरियावास दोनों की सत्ता में वापसी हुई। 2023 में कांग्रेस और खाचरियावास को एक बार फिर हार का कड़वा घुट पीना पड़ा। आपको बता दें, जयपुर शहर लोकसभा क्षेत्र में विधानसभा की 8 सीटें आती है। वर्तमान में कांग्रेस इनमें से सिर्फ किशनपोल और आदर्श नगर में ही काबिज है। हवामहल सीट पर कांग्रेस के RR Tiwari महज 900 वोटों के अंतर से हारे थे। शेष 5 सीटों पर कांग्रेस को बड़े अंतर से हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में कांग्रेस के सामने महज 3 महीने पहले हुई हार से हुए नुकसान की भरपाई करना चुनौतीपूर्ण होगा। कांग्रेस ने इस सीट पर पहले सुनील शर्मा को उतारा था। बाद में उनके टिकट लौटा देने पर पार्टी ने अपने दिग्गज और 2 बार के सिविल लाइन विधायक प्रताप सिंह खाचरियावास को मैदान में उतारा है। बता दें, प्रताप सिंह खाचरियावास 20 साल पहले 2004 में जयपुर लोकसभा चुनाव लड़ चुके हैं। यहां उन्हें बीजेपी के दिग्गज गिरधारी लाल भार्गव के हाथों हार मिली थी। हालांकि उनकी हार जीत का अंतर करीब 1 लाख वोट से रहा।
जयपुर सीट को परंपरागत रूप से भाजपा की सीट माना जाता है। 1952 से अब तक जयपुर लोकसभा सीट पर 17 बार चुनाव हुए हैं, लेकिन यहां कांग्रेस सिर्फ 3 बार जीत सकी है। कांग्रेस ने जयपुर से पहला चुनाव 1952 में जीता। उसके 32 साल बाद 1984 में कांग्रेस के नवल किशोर शर्मा यहां से सांसद बने थे। तीसरी बार जीतने के लिए कांग्रेस को फिर 25 साल लगे। तब 2009 में महेश जोशी यहां से चुनाव जीते थे। इस सीट पर बीजेपी का दबदबा रहा है। उसने 17 में से 8 बार यहां जीत का परचम लहराया है। भारतीय जनता पार्टी के गिरधारी लाल भार्गव यहां से लगातार 6 बार सांसद चुने गए। पिछले 2 बार से रामचरण बोरा यहां से रिकॉर्ड मत से जीत दर्ज कर रहे हैं। पिछली बार ज्योति खंडेलवाल यहां से कांग्रेस की उम्मीदवार थी, लेकिन उन्हें 4.5 लाख वोटों से भारी अंतर से करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा था। आपको बता दें, जयपुर संसदीय क्षेत्र के स्थानीय मुद्दों की बात करें तो यहाँ लोगों के अपने अपने निजी मुद्दे हैं। कहीं सड़क, कहीं पानी, कहीं सीवर और पूरे शहर में यातायात व्यवस्था बड़ा मुद्दा है। इस सीट पर 22 लाख से ज्यादा मतदाता है। वहीं जयपुर लोकसभा सीट पर दोनों ही पार्टी कांग्रेस और भाजपा ब्राह्मण तथा वैश्य चेहरों पर दाव खेलती रही है। 17 में से 10 बार यहां से ब्राह्मण और 3 बार वैश्य सांसद बने हैं। राजपूत, वैश्य और ब्राह्मण जातियों की आबादी करीब करीब बराबर है। करीब 14% मुस्लिम वोटर भी है, जो हार जीत में काफी अहम किरदार अदा करते हैं। SC/ST की भी बड़ी तादाद यहां मौजूद है, जिसे कांग्रेस अपने पक्ष में बता रही है। वैश्य समाज की ओर से उम्मीदवार न उतारे जाने से यह वोट बैंक भी कांग्रेस के पक्ष में जा सकता है। खाचरियावास के सहारे राजपूत वोटर्स के वोट भी बिखराव होना तय है। हालांकि इस सीट पर 13 प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं, लेकिन सीधी टक्कर बीजेपी और कांग्रेस में ही है। यहां से कांग्रेस की ओर से प्रताप सिंह खाचरियावास बनाम बीजेपी की ओर से मंजू शर्मा पर दाव खेला गया है। मंजू शर्मा को महिला वोटर्स का साथ मिलना भी तय है। ऐसे में देखना रोचक होगा कि बीजेपी की जीत की हैट्रिक को मंजू शर्मा पूरा कर पाती है या फिर हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा का जयकारा लगाकर प्रताप सिंह खाचरियावास कांग्रेस के नैया पार लगाते हैं। PoliTalks bureau, Jaipur.
ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं politalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।